अव्यक्त शिक्षाओं का अनमोल ये खजाना, हर दिल पे लिख दिया है, हर दिल पे लिख दिया है जिंदगी का अफसाना। Amulya Ratan, Amulya Ratan, अमूल्य रतन।
यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। godlywood studio द्वारा प्रस्तुत Amulya Ratan में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। कहते हैं, अंधेरे में प्रकाश बनो, तूफानों में अडोल बनो और युद्ध के समय शांत रहो। परंतु देखा जाता है कि अक्सर इंसान अंधियारों से घबरा जाता है, तूफानों में डावाडोल हो जाता है और युद्ध के समय अक्सर अपना नियंत्रण खो देता है। और इसीलिए परमपिता परमात्मा हमें नकारात्मक परिस्थितियों में सकारात्मक रहने की आवश्यकता व विधियां समझाते हैं। इन विधियों को आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा जानेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
भाई साहब, आज हम बात करेंगे 26 फरवरी 1995 के महावाक्यों पर, जिसका टॉपिक है संगम युग उत्सव का युग है, उत्सव मनाना अर्थात अविनाशी उमंग उत्साह में रहना। तो सब ये महावाक्य महाशिवरात्रि के उत्सव पर उच्चारित किए गए हैं। परमात्मा कहते हैं कि यह शिव जयंती शरीरधारी आत्मा की नहीं, निराकार बिंदु रूप की जयंती है। शिव जयंती कहने से ज्योति बिंदु रूप ही सामने आता है। तो सारे कल्प में अशरीरी परमात्मा की जयंती नहीं मनाई जाती। एक ही त्रिमूर्ति शिव बाप की विचित्र जयंती है जो अशरीरी है, और यही एक शिव जयंती है जो बाप और बच्चों की साथ-साथ जयंती है। तब शिव जयंती की इस महत्ता को थोड़ा स्पष्ट करें।
परमात्मा शिव जो शरीरी हैं, निराकार है, वास्तव में वो माँ के गर्भ से जन्म नहीं लेते, उनका अवतरण होता है। इसलिए उनकी यादगार में शिवलिंग की पूजा होती है। और शिव परमात्मा का जो चिन्ह दिखाया वो कोई व्यक्ति का चिन्ह नहीं है। भले भक्तों ने भूल करके शिव और शंकर को एक कर दिया, वास्तव में शिव परमात्मा है और शंकर आकारी देवता हैं।
हम्म।
परमात्मा जब अपना परिचय देते हैं कि मैं निराकार हूँ, मैं ज्योतिर्बिंदु स्वरूप हूँ, मेरी यादगार में इतने ज्योतिर्लिंग मठ बने हुए हैं।
ज्योति स्वरूप परमात्मा शिव कल्याणकारी हैं और वो कल्याणकारी पिता जब अवतरित होते हैं तो संगम युग एक ही समय है जब उनका एक बार इस दुनिया में पूरे कल्प में आना होता है और आते हैं तो पर काया प्रवेश करते हैं, जन्म नहीं लेते।
जी। हम्म।
लेकिन जन्म जयंती इसलिए मनाई जाती है कि उनका अवतरण हुआ, उन्होंने प्रवेश किया, बाकी माँ के गर्भ से जन्म नहीं लिया। तो निराकार परमात्मा ज्योति स्वरूप का जो अवतरण दिन है उसको ही हम शिव जयंती कहते हैं।
हम्म। परमात्मा की कहते हैं कि जो गायन है, आप लोग टॉपिक रखते हो अनेकता में एकता, तो प्रैक्टिकल में अनेक देश, अनेक भाषाएं, अनेक रूप रंग, लेकिन अनेकता में भी सबके दिल में एकता है ना, क्योंकि एक बाप है, चाहे अमेरिका से आए हो चाहे अफ्रीका से आए हो, लेकिन दिल में एक बाप है, एक श्रीमत पर चलने वाले हो। मतलब एकता के इस आधार को स्पष्ट करें।
परमात्मा जब सर्व आत्माओं के पिता हैं तो आत्माओं का पिता एक है और हम सब दैहिक शरीर का संबंध होने के नाते शरीर का धर्म है, शरीर के जन्म के स्थान है।
हम्म।
कोई ने अमेरिका में जन्म लिया, कोई ने अफ्रीका में जन्म लिया, कोई ने जापान में जन्म लिया, कहीं पर भी उनको शरीर मिला, लेकिन हैं सब आत्माएं एक परमात्मा के बच्चे और एक ही घर से सृष्टि मंच पर पाठ बजाने आए हैं।
जी।
जब ये स्मृति रहती है कि हम एक घर से एक पिता के बच्चे इस नाटकशाला में पाठ बजाने आए हैं, तो अनेकता होते हुए विदेश धर्म के कारण, वहाँ की जलवायु के कारण उनके शरीर की बनावट भी अलग-अलग है, रूप रंग भी अलग-अलग है, लेकिन फिर भी अनेकता में एकता है क्योंकि एक परमात्मा के बच्चे हैं।
जी। बिल्कुल।
जब हम परमात्मा को पिता मान लेते, पहचान लेते और उनके साथ हम जुट जाते कि हम एक बाप के बच्चे आपस में भाई भाई हैं, भाई बहन हैं, अनेकता समाप्त हो जाती है और हम एकता के सूत्र में बंध जाते हैं।
बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि ब्राह्मण जीवन का सांस है उमंग उत्साह। अगर सांस चला जाए तो जीवन सेकंड में खत्म हो जाएगी ना। तो ब्राह्मण जीवन में यदि उमंग उत्साह का सांस नहीं तो ब्राह्मण जीवन नहीं। जो सदा उमंग उत्साह में होगा वो फलक से कहेगा कि ब्राह्मण है ही उमंग उत्साह के लिए, और जिसका उमंग उत्साह कम हो जाता है उसके बोल ही बदल जाते हैं। वो कहेगा है तो सही, होना तो चाहिए, हो जाएगा। तो ये भाषा और उस भाषा में कितना अंतर है, ऐसा ब्राह्मण जीवन के इस श्वास को थोड़ा स्पष्ट करें।
जैसे शरीर को श्वास की ज़रूरत है, अगर श्वास बंद हो जाती है तो शरीर ख़त्म हो जाता, ऐसे ही परमात्मा कहते हैं ये जो ब्राह्मण जीवन है इसके अंदर उमंग है, उत्साह है, खुशी है, तो ये ब्राह्मण जीवन है।
जी।
सदा नए नए प्लान आते हैं, नई नई सेवाएं चलती हैं।
जहाँ नवीनता है वहाँ उमंग उत्साह बनता रहता है, बढ़ता रहता है।
जी।
और जहाँ पर हम एक जैसी स्थिति में रहते, एक जैसा ही पुरुषार्थ करते रहते, वहाँ धीरे धीरे उमंग उत्साह कम होने लगता है। तो परमात्मा कह रहे हैं आप बच्चों की सांस उमंग उत्साह है और उमंग उत्साह में रहने वाले सदा आगे बढ़ते रहते, सेवाओं के नए नए प्लान बनाते रहते, अपनी ऊंची स्थिति बनाते, और नहीं तो उमंग उत्साह कम हुआ, हाँ कर लेंगे, हो जाएगा, चल तो रहे हैं, इस प्रकार की भाषा का प्रयोग करने लगते।
जी।
तो परमात्मा अपने बच्चों को देखते हैं कि ब्राह्मण तो बन गए लेकिन उमंग उत्साह कितना है, और उमंग उत्साह है तो नवीनता है और सेवाओं में वृद्धि होती है।
जी। परमात्मा आगे कहते हैं कि उमंग उत्साह कम क्यों होता है? परमात्मा कहते हैं सदा वाह वाह कहो और कहते हैं वाय वाय। अगर कोई भी परिस्थिति में वाय शब्द आ जाता है तो उमंग उत्साह का प्रेशर कम हो जाता है।
कोई भी प्रश्न अगर उठा दिया, क्यों, क्या, कैसे में अगर हम उलझ गए तो हमारा उमंग उत्साह खत्म हो जाएगा, क्योंकि नाटक चल रहा है, खेल चल रहा है और खेल में वैरायटी सीन सामने आती हैं।
जी। हाँ।
उन सीन को देख करके, परिस्थितियों को देख करके अगर वाह वाह निकलता है, वाह वाह बाबा कैसा आपका ये वाह ड्रामा, ये कितना सुंदर ड्रामा बना है, तो उस परिस्थिति में हमारा उमंग उत्साह कम नहीं होता। उसको पार करने के लिए हम नए नए प्लान बनाते हैं और पार हो जाते हैं।
बिल्कुल।
लेकिन अगर वो परिस्थिति देख करके ऐसा क्यों हुआ, ऐसे नहीं होना चाहिए, वाई वाट करते रहे, तो वो जो उमंग उत्साह है वो नीचे आ जाएगा।
बिल्कुल। परमात्मा आगे कहते हैं कि जब यह नेचुरल स्थिति हो जाए कि हर व्यक्ति को बात को पॉजिटिव वृत्ति से देखो, सुनो या सोचो, तो कैसी स्थिति रहेगी। आजकल के साइंस द्वारा भी ऐसे साधन निकले हैं जो रफ माल को भी बहुत सुंदर रूप में बदल देते हैं। देखा है ना, क्या से क्या बना देते हैं। तो आपकी वृत्ति क्या ऐसा परिवर्तन नहीं कर सकती? आए नेगेटिव रूप में, लेकिन आप नेगेटिव को पॉजिटिव वृत्ति से बदल दो। तो जब हम कहते हैं पॉजिटिव वृत्ति, इससे क्या अभिप्राय है?
दुनिया के अंदर अभी जो कुछ हम देख रहे हैं, सुन रहे हैं या हम बोल रहे हैं, उसमें नेगेटिविटी ज़रूर भरी हुई है।
जी।
अगर हम देखें तो कुछ न कुछ उल्टे रूप में ही दिखाई देता है, ऐसा क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, कई प्रकार के प्रश्न उठ जाते हैं।
हम्म।
परमात्मा कहते हैं आप बच्चे उस नेगेटिव को पॉजिटिव में चेंज करो। जब साइंस वाले कोई व्यर्थ को, वेस्ट को बेस्ट बना देते हैं, रफ माल को मान लो इधर उधर का किचड़ा है तो उससे अच्छी रोड बना देते हैं, कोई कुछ अच्छा साधन बना देते हैं, उसको रफ को भी, व्यर्थ को भी वो अच्छे में परिवर्तन कर देते हैं।
जी।
तो आप बच्चों के पास तो श्रेष्ठ वृत्ति है, शुभ वृत्ति है। उस शुभ वृत्ति के आधार से परमात्मा शक्ति उसमें है, याद की शक्ति समाई हुई है।
उस वृत्ति और उस शक्ति के आधार से अगर कोई ऐसी सीन है जो लगता है ये बिल्कुल काम की नहीं है, ये व्यर्थ है, ये नेगेटिव है, उसको अपनी वृत्ति से चेंज करो, उस वायुमंडल को परिवर्तन कर दो।
हम्म।
इसमें भी कुछ रहस्य है, इस बात में भी कुछ कल्याण है, इससे भी हम सीखेंगे, आगे बढ़ेंगे।
जी।
है नेगेटिव, दिखाई दे रहा है व्यर्थ है, लेकिन उसमें कुछ न कुछ तो अच्छा ही है ही है। मान लो कोई हमारे चलते चलते कुछ नुकसान हो गया, कहीं पर कोई ऐसे घाटा, बिजनेस में घाटा पड़ गया, लोग उसमें हाय हाय करने लगते, ऐसा हो गया, ऐसा हो गया।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
परमात्मा अपने बच्चों को कहते हैं, बच्चे वो दृश्य जो आया आपके सामने वो आपको अनुभवी बना के गया, आगे के लिए आप उससे धोखा नहीं खाएंगे।
हम्म।
अगर कोई धोखा दिया, धोखा मिला, कहीं नुकसान हो गया और आपने अपनी स्थिति धैर्यवत रखी तो उसमें भी कहीं रास्ता निकल आएगा और वो अनुभव की अथॉरिटी आप बन जाएंगे, फिर दोबारा धोखा नहीं मिलेगा।
हम्म हम्म। जी।
इसलिए बुराई में, नेगेटिव में भी आपका कुछ न कुछ कल्याण समाया हुआ है, लेकिन अपने मन की स्थिति को उस समय बिल्कुल हलचल में नहीं लाओ, बिल्कुल स्थिर और एकाग्र होकर के उस दृश्य को देखो, बाबा का साथ लो, उस दृश्य को पार करो और उससे अनुभवी बन जाओ।
हम्म हम्म।
तो अनुभव बनना भी तो अच्छा ही है, वो भी तो एक प्राप्ति है, लेकिन नेगेटिव को पॉजिटिव में चेंज करो।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि अगर हलचल में आते हैं तो उसका कारण है नेगेटिव सुनना, सोचना व बोलना या करना। ये मॉडल बनाते हो ना, न सोचो, न देखो, न बोलो, न करो। साइलेंस की पावर क्या नेगेटिव को पॉजिटिव में नहीं बदल सकती? आपका मन और बुद्धि ऐसा बन जाए जो नेगेटिव टच नहीं करे, सेकंड में परिवर्तन हो जाए, ऐसे तीव्र गति की अनुभूति कर सकते हो। मन और बुद्धि ऐसा तीव्र गति का यंत्र बन जाए। मतलब साइलेंस की शक्ति से कैसे हम नेगेटिव को पॉजिटिव में बदलें।
साइलेंस की शक्ति से मन और बुद्धि एकाग्र होती है, स्थिर होती है, और जहाँ स्थिरता होती है वहाँ स्वच्छता और स्पष्टता आती है।
जी। हम्म हम्म।
तो सामने वाली परिस्थिति है नेगेटिव, व्यक्ति है बिल्कुल व्यर्थ और नेगेटिव सोचने वाला, बोलने वाला।
हम्म।
परमात्मा पहला मंत्र ये पक्का कराते हैं, hear no evil, see no evil, talk no evil. इसके साथ थिंक नो इविल और do no evil, पांच बातें हैं।
जी।
जब हम व्यर्थ सोचते नहीं हैं, व्यर्थ बोलते नहीं हैं, व्यर्थ देखते नहीं हैं, व्यर्थ करते नहीं हैं, तो जब व्यर्थ से हम बचे हुए हैं तो जो बात सामने आई तो आत्मा एकदम साइलेंस की शक्ति से एकाग्र है।
जी।
उस साइलेंस की एकाग्रता के कारण सामने वाली परिस्थिति को परख सकती है और परख लेगी तो निर्णय करके सेकंड में उसको परिवर्तन करेगी।
हम्म। जी।
इसलिए परमात्मा कहते हैं आपके पास जो साइलेंस पावर, इसको बढ़ाओ।
जितना समय होगा मन बुद्धि को शांत रखने का अभ्यास करो। शांत रखने से हलचल जब मन के अंदर है तो हम कोई भी बात को ठीक समझ नहीं पाते, परिस्थिति को परख नहीं सकते और फिर हम धोखा खा लेते।
जी।
इसलिए परमात्मा हम सबको कहते हैं, एक तो साइलेंस पावर से परमात्मा की टचिंग आएगी, राइट रॉन्ग का पता चलेगा, नेगेटिव बात देखेंगे उसमें भी क्या कल्याण समाया है उस दृष्टि से उसको परिवर्तन कर सकेंगे।
जी। हम्म हम्म।
तो इसलिए परमात्मा हम सबको कहते हैं साइलेंस की पावर को बढ़ाओ, हलचल में नहीं आओ, मन बुद्धि स्थिर है, एकाग्र है, आप नेगेटिव को पॉजिटिव में परिवर्तन कर सकते।
परमात्मा आगे कहते हैं कि क्विक स्पीड से परिवर्तन हो जाए, इसको कहा जाता है ब्राह्मण जीवन का मज़ा मौज। अगर जीना है तो मौज से जिए, सोच सोच कर जीना वो जीना नहीं है। आप लोग औरों को कहते हो कि राजयोग जीने की कला है, तो आप लोग राजयोगी जीवन वाले हो ना कि कहने वाले हो। जब राजयोग जीने की कला है तो राजयोगियों की कला क्या है? यही है ना। तो उत्सव मनाना अर्थात मौज में रहना, मन भी मौज में, तन भी मौज में, संबंध संपर्क भी मौज में। सब राजयोगी जीवन की इस मौज को स्पष्ट करें।
हम सब दूसरों को ये बात जब कहते हैं कि राजयोग जीने की कला सिखाता है, तो वो जीना क्या हमारे इस ब्राह्मण जीवन में मुझे आता है?
हम्म।
कई लोग ब्राह्मण तो बन गए, बाबा के बच्चे बन गए, लेकिन चलते चलते जब उनके आगे कोई परिस्थितियाँ आती हैं, पेपर आते हैं, तो जो मौज का अनुभव है उसकी बजाय वो मूझने लगते हैं, उलझन में आ जाते हैं, ऐसा कैसे हो रहा है, ये भी हो रहा है, ऐसे हो रहा है, सोच सोच करके अपने मन को उलझा देते हैं। परमात्मा कहते हैं अगर आप राजयोगी हो तो राजयोगियों को कला आनी चाहिए, कैसे हमको सबके साथ मिल करके चलना है, किस बैलेंस से चलना है।
जी।
तो मौज की जीवन का अनुभव, खुद भी मौज में रहें, दूसरों को भी मौज का अनुभव कराएं, उसके लिए परमात्मा कहते हैं राजयोग कला है और राजयोग हमें सिखाता है कि सब संबंधों में रहते हुए, राजाई में रहते हुए आप योगी हैं, न्यारे और प्यारे हैं, योगी कहीं फंसते नहीं हैं।
जी।
तो अगर ये कला आ गई तो उस कला के आधार से सबके साथ संबंध संपर्क में आते हुए हमेशा अपनी मौज की स्थिति में रहते हैं, कभी मूझते नहीं हैं।
हम्म हम्म।
उनके बोलने में, उनके चलने में दिखाई देता है इनकी जीवन बड़ी मौज की जीवन है। कई कई चलते चलते मूझ जाते हैं और उलझ करके फिर कहते कहाँ ब्राह्मण बन गए, फंस गए, ऐसा हो गया। लेकिन अगर सच्चे पक्के ब्राह्मण और राजयोगी हैं तो राजयोगियों को कभी भी उलझन हो ही नहीं सकती, मूझ सकते नहीं, वो सदा मौज में रहते हैं।
जी। परमात्मा कहते हैं कि कई बच्चे कहते हैं।
अपने रीति से तो ठीक रहते हैं, अपने मौज में रहते हैं, लेकिन संबंध संपर्क में मौज में रहें ये कभी-कभी होता है, लेकिन संबंध संपर्क ही आपके स्थिति का पेपर है। यदि स्टूडेंट कहे वैसे तो मैं पास विद ऑनर हूँ, लेकिन पेपर के टाइम मार्क्स कम हो जाती है, तो ऐसे को क्या कहेंगे? परमात्मा आगे कहते हैं कि जो सदा बाप के पास रहते हैं वो पास हैं, पास नहीं रहते तो पास नहीं है। संबंध संपर्क में मौज में रहना, इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
कई लोग अपने आप में तो मौज में अच्छा अनुभव करते हैं कि मेरी अच्छी स्थिति है, मैं अच्छा योग में रहता हूँ, मेरा बहुत अच्छा पुरुषार्थ है, मैं मौज का अनुभव करता हूँ।
जी।
लेकिन जब फील्ड में आते हैं, संबंध संपर्क में आते हैं, तो वहाँ पर भिन्न भिन्न स्वभाव हैं, संस्कार हैं, बातें आती हैं, कुछ हिसाब किताब सामने आते हैं, उसमें मूंझने लगते हैं कि इनके साथ कैसे चलेंगे, ये तो ऐसे संस्कार वाले, ये तो ऐसे करते हैं, ये ऐसे करते हैं।
हम्म।
तो परमात्मा कहते हैं कि आपको कला नहीं आती। अगर स्टूडेंट कहे मैं तो बहुत होशियार स्टूडेंट हूँ, मैंने बहुत अच्छी पढ़ाई की है, कोई भी पेपर आए, अगर पेपर के समय वो घबरा गया, मूंझ गया, फेल हो जाएगा।
बिल्कुल।
इसलिए परमात्मा हम सबको कह रहे हैं कि यही तो आपका पेपर है, संबंध संपर्क में आए बिना कैसे स्थिति का पता पड़ेगा।
हम्म।
इसलिए सबके साथ संबंध संपर्क में आते हुए अनुभव करो मेरी स्थिति मौज की स्थिति है। उनको परख करके, उनको पहचान करके, उनको किस चीज़ की ज़रूरत है उसको उसी तरह से तृप्त करो, संतुष्ट करो और अपने आप को मौज में रखो।
जी। परमात्मा कहते हैं कि राज्य अधिकारी से भी अब का सेवाधारी जीवन श्रेष्ठ है, क्योंकि अभी बाप और बच्चों का साथ है, चाहे किसी भी प्रकार की सेवा है, लेकिन सेवा का प्रत्यक्ष फल अभी मिलता है। बाप का स्नेही सहयोग और बाप द्वारा मिले हुए खजाने प्रत्यक्ष फल के रूप में मिलते हैं। जब भी कोई विशेष सेवा करते हो और युक्ति युक्त सेवा करते हो तो कितनी खुशी होती है। जैसे परमात्मा कह रहे हैं कि राज्य अधिकारी से भी वर्तमान सेवाधारी जीवन श्रेष्ठ है, इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
क्योंकि जब सतयुगी राजधानी बनेगी, सतयुगी राज्य अधिकारी जब आत्माएं पार्ट बजाएंगी, उस समय परमात्मा का साथ तो नहीं मिलेगा।
जी।
इस समय जो हम उनकी श्रीमत पर सेवाएं कर रहे हैं, अगर युक्ति युक्त यथार्थ सेवाएं हो रही हैं तो परमात्मा की दुआएं हैं, उनकी छत्र छाया है, उनका स्नेह मिल रहा है, उनका साथ मिल रहा है, वो हमें हर कदम मदद कर रहे हैं, अंदर से सेवा से खुशी प्राप्त हो रही।
हम्म। हम्म, हम्म।
जो संगम पर ये भाग्य है।
जो सेवाधारी आत्माओं को मिला हुआ है वो राजाई अधिकार में सतयुग के अंदर तो उनको मिलेगा नहीं, इसलिए उससे भी श्रेष्ठ जीवन ये संगम की जीवन है।
जी। जी।
तो संगम की सेवाधारी जीवन में जो मौज है, जो अच्छे अनुभव हैं, वो भविष्य में तो रहेंगे ही नहीं।
हम्म।
केवल राज्य है, प्रजा है, सम्मान है, वो अलग चीज़ है, लेकिन ये आंतरिक खुशी का अनुभव, सर्व खजानों से संपन्नता का अनुभव, परमात्म मिलन का अनुभव केवल संगम पर हम कर सकते हैं।
जी। बिल्कुल।
सतयुग त्रेता क्या पूरे कल्प में भी नहीं कर सकते। इसलिए परमात्मा कहते हैं ये ब्राह्मण जीवन मौज की जीवन है, खुशी की जीवन है, सदा उत्साह में रहो और सबको उत्साह दिलाओ।
हम्म। जी। परमात्मा की कहते हैं कि सेवा में हलचल होती है या नहीं? कभी-कभी होती है। ये हलचल ही परिपक्व बनाती है, अनुभवी बनाती है। हलचल में इसलिए आते हो जो सिर्फ वर्तमान को देखते हो, लेकिन वर्तमान में छिपा हुआ भविष्य जो है वो स्पष्ट नहीं दिखाई देता है, इसलिए हलचल में आ जाते हैं। कोई भी बड़े ते बड़ी नाजुक परिस्थिति वास्तव में आगे के लिए बहुत बड़ा पाठ पढ़ाती है। परिस्थिति नहीं है लेकिन वह आपकी टीचर है। उस नज़र से देखो कि इस परिस्थिति ने क्या पाठ पढ़ाया। इसको कहा जाता है नेगेटिव को पॉजिटिव में परिवर्तन करना।
ब्रह्मा बाबा ने प्रैक्टिकल में ऐसी नेगेटिव परिस्थितियों में बहुत पाठ पढ़ करके खुद आगे बढ़े और सबको आगे बढ़ा दिया।
जी।
बहुत सारी परिस्थितियां बाबा के सामने आई। जब भारत में माउंट आबू आए हैं बाबा, उस समय आर्थिक रूप से प्रॉब्लम्स आई, सब प्रकार से बेगरी पाठ शुरू हुआ, लेकिन बाबा उस नेगेटिव दृश्य में भी छिपा हुआ कल्याण देख रहे थे कि अगर ये पेपर शिव बाबा नहीं लेते तो इनके अंदर ये नहीं आता कि मेरे पास जो इतना ज्ञान धन है, गुणों का धन है, मैं इसका दान करूं।
जी। जी।
मुझे तो यहीं रहना है, बाबा के अंग संग ही रहना है, साथ ही रहना है। लेकिन बाबा को पता था कि इन बच्चों को तैयार करना, सेवाओं पर भेजना है, तो उसके लिए पेपर लिया।
हम्म।
और वो पेपर आया, उस नेगेटिव दृश्य को बाबा ने पॉजिटिव में चेंज कर दिया कि इनके पास इतना धन है, ये संपत्तिवान है, इस धन का दान करो, सेवा करो।
हम्म।
तो आज इतनी सेवाओं की वृद्धि हो गई। इसलिए बाबा कह रहे हैं वो परिस्थितियां आपको पेपर बन करके आई हैं, आगे बढ़ाने के लिए आई हैं, सिखाने के लिए आई हैं। डरो नहीं, घबराओ नहीं। हलचल मान लो आज मक्खन निकालना है तो हिलाना पड़ता है, हलचल आती है, तभी हिलता है, तभी बनता है।
बिल्कुल।
तो अगर कोई भी अच्छी चीज़ प्राप्त करनी है तो कोई भी हलचल आती है तो हलचल में डरो नहीं, डगमग नहीं हो जाओ। आई है, उसमें कुछ सीखेंगे, कुछ आगे बढ़ेंगे, अनुभवी बन जाएंगे।
बिल्कुल।
तो बाबा ने हर नेगेटिव बात को पॉजिटिव में चेंज किया और उसी से ही सेवाओं की इतनी वृद्धि हुई।
बिल्कुल। और इसलिए परमात्मा कहते हैं कि माया अंत तक बहुरूपी बन बहुरूप दिखाएगी।
माया को बहुरूपी बनना बहुत जल्दी और अच्छा आता है। जैसे आपकी स्थिति होगी ना, वैसी परिस्थिति बनाकर आएगी। आज मानो आप थोड़ा सा अलबेले जीवन में हो तो माया भी उसी अलबेली परिस्थिति के रूप में आएगी। आज मूड थोड़ी ऑफ है, जैसे होनी चाहिए वैसे नहीं है, तो मूड ऑफ की परिस्थिति के रूप में ही आएगी। फिर सोचते हैं कि पहले ही मैं सोच रही थी, फिर ये क्या हुआ। इसलिए माया को देखने के लिए, जानने के लिए त्रिकालदर्शी और त्रिनेत्री बनो, आगे पीछे सामने त्रिनेत्री बनो।
इसलिए माया के बहुरूपों को पहचानना जरूरी है। बाबा कई बार कहते हैं, जिस रूप में पहचान लोगे अगली बार वो रूप परिवर्तन करके आएगी।
जी।
इसलिए उसके रूप को त्रिकालदर्शी बन करके देखो और पहचानो और अपने को सेफ कर लो।
जी।
माया कभी भी आपको हरा न सके, कोई किसी भी रूप में आए। नहीं तो जिस कमजोरी के अंदर आप होंगे, अलबेले होंगे, मूड खराब होगी, तो वैसी ही परिस्थिति क्रिएट करके आपके सामने आएगी और कहेंगे देखो हमने कहा था ना, सोचा था, इसलिए ऐसा हो गया। परमात्मा हम सबको कह रहे हैं माया के बहुरूपों को पहचानो और माया जीत बन करके, विजयी बन करके दिखाओ।
बिल्कुल भाई साहब, आज हमने बहुत ही स्पष्टता से समझा कि कैसे हम ब्राह्मण जीवन में उमंग उत्साह में रहे और कैसे हम नेगेटिव को पॉजिटिव में परिवर्तित करें। स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ओम शांति।
दर्शकों, आज के महावाक्यों में परमात्मा ने कहा कि उमंग उत्साह ब्राह्मण जीवन का श्वास है, श्वास नहीं तो जीवन नहीं। परमात्मा ने कहा कि हमें अपने साइलेंस की शक्ति से नेगेटिव को पॉजिटिव में परिवर्तित करना है। परमात्मा ने कहा कि माया को यथार्थ रीति पहचानने के लिए हमें त्रिकालदर्शी व त्रिनेत्री बनना है और परिस्थितियों को अपना टीचर समझना है। दर्शकों, आज के महावाक्यों से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratan at the rate godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में हम इन्हीं महावाक्यों को और आगे बढ़ाएंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार, हलचल में आने का कारण नेगेटिव सुनना, सोचना, बोलना और करना। राज्य अधिकारी जीवन और सेवाधारी जीवन। राज्य अधिकारी से भी आपका सेवाधारी जीवन श्रेष्ठ है, क्योंकि अभी बाप और बच्चों का साथ है। सेवा का प्रत्यक्ष फल स्नेह और सहयोग भी अभी मिलता है। जितना तन, मन, धन और संपर्क से सेवा करेंगे, उतने ही वहां सेवाधारी मिलेंगे। अपने रीति से ठीक रहने के साथ-साथ संबंध संपर्क में भी सदा मौज में रहे। संबंध संपर्क ही आपके स्थिति का पेपर है। बहुरूपी माया जैसे आपकी स्थिति होगी, वैसी परिस्थिति बनाकर आएगी।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at Godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता ब्रह्मा कुमारीज ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए godlywood studio से संपर्क करें।